बीच सड़क आपस में बीड़ी सकूली छत्राइं, देखकर लोग रह गए हैरान, कहरे एक तरफ तो लोरिस बिश्नोई की गैंग है, दुसरी तरफ इन सकूली छत्राओं की गैंग है, जो आपस में बीड़ रही है, और इसको देखकर लोग कहरे के ये देखिए मेंगे सकू ग्रूपों में लड़ाई होती है और एक तरह से गैंगवार होता है और यह अक्सर सकूल कोलेज के लड़के करते हुए दिखाई देते हैं लेकिन आज कल लड़कियां किसी से कम नहीं है ऐसा ही दिखाई दिया नोईडा में जहां पर एक प्राइवेट सकूल के बाहर लड़ जिखाई दोस्तो सोसल मेडिया पर यह वीडियो जमकर वाइरल हो रही है जिसके बाद लोग पहरे के देखिए हम इनको पढ़ाने के लिए इतने महंगे महंगे स्कूलों में बेजते हैं लेकिन वहाँ पर जाकर देखिए यह किस तरह की करतूते कर रही है लड़कियां जि इसमें देखा जा रहा है कि कुछ लड़कियां है जो येलो कलर की ड्रेस डाली हुई है और उनी में एक औरेंज कलर की ड्रेस वाली लड़की भी है जिसको जमीन पर गिरा दिया गया उसके बाद उसके बाल नोचे गए तो अन्य लड़कियां भी उसको मार रही है जिसको हर कोई है और जो आसपास के लोग थे वो छुडाने के लिए मजबूर हो गए हलां कि यह सुरुआत में दो लड़कियों के बीच आपस की लड़ाई होती है लेकिन देखते ही देखते कब यह गुटबाजी बन गई पता ही नहीं चला जिसके चलते हलां कि जिस लड़की को न कहने को मजबूर हो गए कि देखिए इतने इतने मेंगे स्कूलों में इन लड़कियों को पटाते हैं माबाप लेकिन वहाँ जाकर यह देखिए कैसे कैसे करतब दिखा रही है हलां कि लोग इस बात को लेकर भी है कि हमारे देश का युवा किस तरफ जा रहा है इन लड़क को भी फैल करती दिखाई दे रही है यह लड़कियां तो जो बीच बजार इस तरह से लड़ रही है हलां कि इसको लेकर अब यह लड़ाई किस वज़े से हुई क्यों हुई इसका तो नहीं पता लेकिन जिस तरह से यह लड़कियां लड़ती हुई दिखाई दे रही है और किशी ने इनका वीडियो बना कर सोसल मीडिया पर डालना तो लोग कह दे के इनके खिलाब एक्सेल नो ना चाहिए और उस सकूल के खिलाब ये पढ़ती है लड़किया हाला कि सकूल सरकारी नहीं है बलकि प्राइवेट है और जिस कान लोग ज़्यादा बढ़के हुए कि इतने बड़े-बड़े स्कूलों में इतनी महिंगी-महिंगी फीसे बरते हैं माबाप लेकिन उसके बावजुद भी देख सकते कि लड़कियों को कैसे संसकार दिये है इस स्कूल जिसके चलते स्कूल को भी ट्रॉल कर रहे हैं लोग दोस्तों आप क्या कहते हैं इसको देखकर अपनी राइक कमेंट वोक्स में जरूर दीजिएगा धन्यवाद दोस्तों देखते हैं यह सच की आवाज